नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। हम लोग यूपीएसआई में पूछे जाने वाले एग्ज़ाम के बारे में देखते हैं। देखिए, जो टारगेट है वो यूपीएसआई को ध्यान में रखते हुए हम लोग भारतीय दंड संहिता और दंड प्रक्रिया संहिता को पढ़ेंगे, जो कि अलग से एक प्रक्रिया है। भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता 1860 को बनाया गया है, जो कि एक अपराधी, अपराध करने वाले व्यक्ति के लिए इसमें प्रावधान है और उसके लिए धाराएँ हैं और उसमें दंड का प्रावधान है। और इस संहिता के तहत किसी भी व्यक्ति को किस धारा के अंतर्गत रखा जाएगा और उसमें किस, क्या दंडित, दंड, किस धारा के अंतर्गत दंड का प्रावधान है, वो दिया गया है। तो हमारे यूपीएसआई में अधिकतर पूछे जाने वाले ये प्रश्न हैं और इसमें इम्पोर्टेंट धाराएँ हम डिस्कस करेंगे, क्रम वाइज क्रम, और देखते जाएँगे। तो देखिए, भारतीय दंड संहिता 1860 में ये भी पूछा जाता है कि भारतीय दंड संहिता क्या है, इंडियन पेनल कोड 1860। ओके, अब देखिए ये नियम है, विधि क्या है, विधि किसे कहते हैं, नियम, कानून। विधि नियम या नियमों का ऐसा समूह जो किसी राज्य में रहने वाले व्यक्तियों और नागरिकों तथा स्वयं राज्य के क्रियाकलाप को नियंत्रित करने या निर्देशित करता है। तो कानून विधि नियम है ऐसा समूह है जो किसी राज्य में रहने वाले व्यक्ति या नागरिक को और स्वयं राज्य के क्रियाकलापों को नियंत्रित और निर्देशित करते हैं, उसे विधि कहते हैं। इस IPC के अंतर्गत भारतीय दंड संहिता 1860 के धारा एक के अनुसार इसमें उसके नाम और उसमें लागू होने के विस्तार से संबंधित प्रावधान है और इसका विस्तार आर्टिकल 370 जम्मू कश्मीर की धारा 370 हट जाने के बाद इकतीस दस इकतीस अक्टूबर 2019 को इसका विस्तार संपूर्ण भारत पर हो गया। ओके, वर्तमान विधि आयोग, वर्तमान विधि आयोग के अध्यक्ष लॉर्ड मैकाले द्वारा इस दंड संहिता का प्रारूप प्रथम प्रारूप तैयार किया गया था। तो इसका प्रथम प्रारूप जो है लॉर्ड मैकाले द्वारा तैयार किया गया था। बहुत ब्रिटिश काल के समय से ही यह धाराएँ शासन में चली आ रही हैं और इसी धारा के अंतर्गत किसी भी व्यक्ति, अपराधी व्यक्ति को दंडित किया जाता है और वह किस धारा के अंतर्गत आएगा ये भी दिया जाता है।
तो इसमें जो गवर्नर की स्वीकृति हुई है, कहीं कहीं किताबों में सात लिखा है, कहीं छः लिखा है, तो लगभग छः अक्टूबर और 1860 को, 6 अक्टूबर 1860 को प्राप्त हुआ। ओके, इस IPC को 1 जनवरी अठारह सौ बासठ में लागू किया। इसमें पूछ लिया जाता है कि IPC को कब लागू किया गया, ओके, और इसमें कब गवर्नर की स्वीकृति मिली, तो लगभग छः सात लिखा रहेगा डेट, तो छः अक्टूबर अठारह सौ साठ को। और IPC के अंतर्गत इसे एक जनवरी अठारह सौ बासठ में लागू किया गया, इम्प्लीमेंट किया गया, परिवर्तन किया गया। ओके, तो भारतीय दंड संहिता देखिए इसमें क्या है। भारतीय दंड संहिता 1860 में कुल 23 अध्याय और 511 धाराएँ हैं। इसमें भारतीय दंड संहिता में अपराध की परिभाषा और उसके लिए दंड का प्रावधान किया गया है। अपराध की देखिए इस संहिता में धारा 40 में अपराध की परिभाषा दी गई है। ओके, अपराध या अपकार, अपराध को ही अपकार कहते हैं। जेम्स स्टीफन के अनुसार, जेम्स स्टीफन अपराध एक ऐसा कृत्य या कार्य है जो विधि द्वारा निषिद्ध अर्थात विधि के विरुद्ध तथा समाज के नैतिक मनोभावों के प्रतिकूल दोनों ही होता है। ओके, जैसे अब पुराने ज़माने में कोई भी व्यक्ति अगर अपराध करता था तो उसके लिए उसे दंड, अर्थदंड देना होता था और जो अर्थदंड दिया जाता था उसे उसके राज्य के रोज राजकोष में रखा जाता था। जैसे कोई व्यक्ति ए है, ए कोई व्यक्ति है, उसने बी के हृदय में गोली मार दी, ओके, और वह एक, वह व्यक्ति मर गया, तो एक संज्ञेय अपराध है। अपराध दो प्रकार के होते हैं, एक संज्ञेय अपराध, एक असंज्ञेय अपराध। तो जब कोई व्यक्ति जैसे संज्ञेय अपराध में जैसे क्या क्या आएगा, हमला, चोरी, लूट, झूठ, साक्ष्य, मान, हिंसा, आपराधिक न्याय भंग करना, छल करना, बलात्कार करना, ये सब संज्ञेय हत्या है, संज्ञेय अपराध है। तो इसके लिए अपराध का उल्लेख किया गया है और धारा 300 में हत्या की परिभाषा दी गई है। ओके, केनी के अनुसार, कोई प्रोफेसर केनी है, केनी के अनुसार केनी के अनुसार अपराध एक ऐसा दोष है, अपराध एक ऐसा दोष है जिसमें अनुशास्ती दंड है और जो किसी सामान्य व्यक्ति द्वारा क्षम्य नहीं है। मतलब जब अपराध कोई व्यक्ति करता है तो उसे किसी समान व्यक्ति द्वारा क्षम्य नहीं है। यदि वह क्षम्य है तो केवल सम्राट द्वारा, मतलब पुराने ज़माने में राजा के द्वारा किया जाता था। तो आज के समय में अगर कोई व्यक्ति अपराध करता है तो उसके लिए क्षम्य तो नहीं है, क्षमादान तो नहीं है। अगर वो क्षम्य है तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा केवल क्षम्य है। जैसे किसी व्यक्ति की हत्या के, के लिए फांसी के दंड किया जाता है तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा उसकी उम्र कैद के फांसी को टाला जा सकता है। सुना आर्टिकल सेवेंटी टू के तहत। देखिए, जो अपने यहाँ का इंडियन पेनल कोड है वो समुद्र क्षेत्राधिकार से बारह समुद्री मील तक फैला हुआ है। तो ये यूपीएसआई में पूछा जा चुका है क्वेश्चन बार बार। तो ये और ये जो IPC है वो केवल एक समान नागरिक के लिए, विशेषकर बहुत से लोगों के लिए ये नहीं है। जैसे अपने यहाँ के जो आर्मी है, आर्मी पर्सन के लिए ये लागू नहीं होता है ये अपराध, उनके लिए अलग से कोर्ट की प्रावधान किया गया है। आम नागरिकों के लिए इसका प्रावधान है। और जैसे देखिए, अपराध के मुख्यतः चार तत्व हैं। अपराध के निम्नलिखित चार तत्व, किसी भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति अपराध करेगा तो उसमें क्या अपराध के कैसे क्या होना चाहिए। पहली बात तो उसमें मानव का होना जरूरी है, किसी भी व्यक्ति द्वारा ही अपराध किया जाएगा। दूसरा, उस व्यक्ति द्वारा आपराधिक मनस्थिति या दुराशय या मेंसेरिया। देखिए ये पूछा जा चुका है मेंसेरिया क्या होता है। मेंसेरिया एक दुराशय होता है। ओके, मेंसेरिया दुराशय होता है जो उसके मन स्थिति, मतलब उसके आपराधिक, अगर उसका इंटेंशन है, कॉमन इंटेंशन है, उसके मन में कोई गलत भावना जागृत होती है तो उसके पहली बात तो वह अपराधी होना चाहिए। और कोई आपराधिक कार्य करे, अगर वह व्यक्ति, कोई व्यक्ति आपराधिक कार्य करता है तो वह भी अपराध का एक तत्व है। ऐसा आपराधिक कार्य करे जो मानव और समाज के लिए क्षति हो, मतलब कोई आपराधिक कार्य करे व्यक्ति और जो मानव और समाज के लिए क्षतिकारक हो। नंबर देखिए, इसमें क्वेश्चन पूछा है, इसमें कौन सा अपराध का मूलभूत तत्व है। यूपीएसआई में ये पूछा जा कुछ क्वेश्चन है। तो इसमें अपराध का कौन सा, पहला इंसान द्वारा किया गया हो, आपराधिक इरादा हो, कोई अवैध कार्य या चूक हो, या किसी व्यक्ति के शरीर और मन स्थिति की प्रतिष्ठा या संपत्ति का चोट पहुंचाना हो।
तो इसमें क्या होगा आंसर बताइए। कह रहा है कि इसमें से कौन सा अपराध के मूलभूत तत्व हैं? इंसान इंसान द्वारा किया गया कार्य, ओके, आपराधिक इरादा हो और कोई अवैध कार्य या चूक हो और किसी अन्य व्यक्ति शरीर की मन प्रतिष्ठा हो। तो इसमें क्वेश्चन जो बना था पीडीएफ उसमें पी क्यू आर एस करके हो, होता था। इसमें जैसे इसमें कौन कौन सा सही है, ए सही है कि केवल बी सही है या पी क्यू आर सही है या चारों सही है, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें चारों सही है। पहली बात तो इंसान द्वारा अपराध किया जाएगा। नंबर दो, नंबर दो आपराधिक इरादा होना चाहिए, अभी बताया मैंने। कोई अवैध कार्य या चूक से भी, कोई गलती से भी कोई किसी की हत्या हो गई तो वो भी अपराध की श्रेणी में आता है। किसी अन्य व्यक्ति के लिए शरीर और मन स्थिति प्रतिष्ठा या संपत्ति पर चोट पर चोट पहुंचाओगे तो भी अपराध कह, कहलाएगा। समझ आए बात? नंबर दो देखिए, नंबर दो में धारा दो के बारे में बताया गया है। धारा दो क्या कहता है? इस दंड संहिता के अंतर्गत विस्तार के बारे में प्रावधान है। अंतर्देशी मतलब देश के अंदर कोई भी अपराध करे उसके बारे में प्रावधान। जो व्यक्ति भारत के राज्य क्षेत्र के अंतर्गत अपराध करता है वह इसके अधीन दंडनीय होगा, अन्यथा नहीं। ओके, इसमें कुछ अपवाद हैं, जैसे निम्न पे यह लागू नहीं होगा, जैसे भारत का राष्ट्रपति, राज्यपाल या प्रधानमंत्री, या विदेशी सम्राट हो, कोई राजदूत हो, या राजदूत एवं राजनयिक अभिकर्ता हो, या विदेशी शत्रु हो, या विदेशी सेना हो, या युद्ध में अपराध हो, युद्ध का अपराध हो। समझ बात? ये इन सब पर लागू ये नहीं होगा। अपराध के लिए, अपराध के लिए क्या आवश्यक नहीं है? उद्देश्य, आशय, मनुष्य या कार्य। बताइए, अपराध के लिए क्या आवश्यक नहीं है? किसी व्यक्ति के उद्देश्य का होना जरूरी है कि आशय का होना या मनुष्य का? देखिए, कार्य का होना तो जरूरी है, मनुष्य का भी होना जरूरी है उसमें, और उद्देश्य का होना जरूरी नहीं है। मान लो उद्देश्य है लेकिन इंटेंशन नहीं है, मनुष्य आशा नहीं, इरादा नहीं है, मनुष्य नहीं है, कार्य करता है तो तभी तो अपराध होगा, तो इसमें उद्देश्य नहीं होगा। ओके, आपराधिक दायित्व के दो अति महत्वपूर्ण तत्व हैं, आशय और कार्य, क्षति और दोष सिद्धि, आशय और क्षति, तैयारी एवं दंड। बताइए, अपराध के लिए कौन से दो प्रमुख तत्व हैं?
आशय होना चाहिए उस कार्य करने के लिए, या उसमें आशय और क्षति दोनों होने चाहिए, या क्षति और दोष सिद्ध होना चाहिए, या तैयार एवं दंड होना चाहिए। तो इसमें आशय भी हो उसके पास और उसकी क्षति भी हो। समझे बात? इसमें आशय और क्षति दोनों हो। धारा चार के अंतर्गत भारतीय दंड संहिता भारतीय दंड संहिता 1860 के अंतर्गत धारा चार में कहा गया है कि यदि भारत के बाहर किसी स्थान पर भारतीय नागरिक द्वारा या भारत में पंजीकृत या रजिस्ट्रित किसी पोत या विमान पर वह चाहे जहाँ भी हो, किसी व्यक्ति द्वारा इस संहिता के लिए अपराध किए जाने पर इस संहिता का उपबंध लागू होगा, मतलब अपराध लागू होगा। और देखिए इसमें कोई व्यक्ति किसी स्थान में भारत से बाहर और परे कोई अपराध भारत पे स्थित कंप्यूटर साधन को लक्ष्य बनाते हुए कार्य करता है तो भी धारा चार के अंतर्गत उसे अपराधी घोषित किया जाएगा। ओके, नंबर आठ में हमें जेंडर के बारे में IPC में जेंडर है। जेंडर से किसी पुलिस पुल्लिंग वाचक शब्द के बारे में कहा गया है। पुल्लिंग वाचक शब्द चाहे नर हो या नारी हो उसके बारे में बताया गया है। धारा आठ में लिंग के बारे में बताया गया है, जो कि किसी पुल्लिंग के वाचक शब्द के बारे में बताया गया। पुल्लिंग वाचक शब्द चाहे वो नर हो चाहे वह स्त्री हो चाहे वह नारी हो, दोनों ही पुल्लिंग में आएँगे। इसी प्रकार से धारा नौ में वचन से संबंधित है। वचन में चाहे वो एक वचन जैसे का हो चाहे बहुवचन का हो, एक वचन बहुवचन के प्रति होगा और बहुवचन भी होगा तो उसको भी वचन के अंतर्गत रखा जाएगा। उसी प्रकार धारा दस में स्त्री और पुरुष के बारे में बताया गया है। धारा दस में स्त्री और पुरुष के बारे में बताया गया है और इसमें स्त्री चाहे वो जैसे वो इस स्त्री के बारे में कहा गया तो स्त्री चाहे एक वर्ष की हो, चाहे जन्म से की एक वर्ष की हो या एक दिन की हो, उसमें वह स्त्री ही मानी जाएगी। और उसके बाद चाहे पुरुष एक वर्ष का हो या कई साठ साल का हो या सौ के ऊपर का हो, वह पुरुष ही घोषित किया जाएगा। तो इसमें जैसे एक बार क्वेश्चन पूछा बन जाए कि भारतीय दंड संहिता में स्त्री शब्द घोतक है, पंद्रह वर्ष से ऊपर की आयु वाली की महिला, अठारह वर्ष से ऊपर की आयु वाली महिला, नंबर सी इक्कीस वर्ष से ऊपर की आयु वाली महिला या जन्मजात बालिका सहित किसी भी आयु की महिला हो। तो इसमें क्या होगा बताइए? इसमें जन्मजात बालिका, किसी भी उम्र की जन्मजात बालिका सहित किसी भी आयु की महिला हो तो वो स्त्री शब्द का घोतक होगा। उसी प्रकार पुरुष में अगर वह जन्म का हो चाहे सौ साल का हो तो वो पुरुष का ही घोतक होगा। धारा ग्यारह में व्यक्ति के बारे में बताया गया है। ओके, धारा अठा सत्रह में सरकार के बारे में बताया गया है, गवर्नमेंट सरकार के बारे में बताया गया है। धारा अठारह में भारत का उल्लेख किया गया है। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे जिसके बारे में चर्चा करनी थी और जिसको ऐसे हल्का फुल्का जानना है। जैसे पूछ लिया जाए कि हमारे भारतीय दंड संहिता में धारा दे दिया जाएगा, भारत किस धारा के अंदर, धारा ग्यारह, धारा दस, धारा सत्रह, धारा अठारह, तो हमें धारा सत्रह याद रखना पड़ेगा। ओके, सरकार के बारे में किसमें उल्लेख किया है तो धारा सत्रह में। ओके, तो ये कुछ इम्पोर्टेंट लाइन थे जो कि हैं, इसमें हम क्रम बाय क्रम टॉपिक वाइज आपको धारा वाइज डिस्कस करते रहेंगे। Thank you for watching my video. Please like, subscribe and share.